अंड कोसिका का निशेचन होता है अब भासा को समझेंगे कि जब अंड कोसिका का निशेचन होता है या अंडाणू का निशेचन होता है तो क्या होता है और यदि निशेचन नहीं होता तो क्या होता है क्योंकि अंडासे के दोरा तो अंडाणू का स्रामण कर दिया गया लेकिन यदि उसका निसेचन होता है तो आगे की प्रक्रिया क्या होती है और यदि उसका निसेचन नहीं हो पाता अर्थाथ उस तक सुक्राणू नहीं पहुच पाता तो क्या होता है निसेचित अंड युगमनज कहलाता है अर्थात जब अंडाण और सुक्राण का संयुगमन होता है उसे युगमनज कहा जाता है जो गर्भासे में रोपित होता है जो गर्भासे में रोपित होता है या इस्तित होता है गर्भासाई में रोपण के पस्चात युगमनज में विभाजन वा विभेदन होता है। गर्भासाई में धसी होती है। जो की गर्भासाई में धसी होती है। के मिलने से यानि सेचन से भ्रूण का निर्माड हुआ। अब उसी भ्रूण से संतान की उत्पत्ती होनी है। तो उस भ्रूण को पोषण की आवस्चता होगी। उस पोषण को पहुचाने का कार या भ्रूण तक पोषण को पहुचाने का कार प्लेसेंटा नामत उतक करता है। जो की अब उस भ्रूण को किस प्रकार से या किस प्रकार का पोषण दिया जाता है। तो वह ग्लूकोज और आक्सीजन के रूप में होता है। भ्रूण द्वारा उत्पादित अप्सिष्ट पदार्थों का निप्टान इसी प्लेसेंटा के माध्यम से होता है। इसको बाहर निकालने का काम करता है। अंड के निशेचन से लेकर सिसु के जन्म तक के समय को हम गर्भकाल कहते हैं। अर्थात आप कह सकते हैं कि जब अंडार का निशेचन होता है उस समय से जब तक बच्चे का जन्म नहीं होता उसको हम गर्भकाल कहते हैं इसकी अवध ही मानों में नव महीने की होती है अब आप सोच रहे होंगे कि भूण के द्वारा जो अप्सिष्ट पदार्थों का उत्पादन होता है उसको कहां पर छोड़ा जाता है या किस प्रकार से बाहर निकाला जाता है तो प्लेसेंटा उस अप्सिष्ट पदार्थ को मा के रक्त में मिला देता है और वह उसी अंड का निशेचन नहीं होता या जब अंडाणू का निशेचन नहीं होता तब क्या होता है हर महीने गर्भास है खुद को निशेचित अंड प्राप्त करने के लिए तयार करता है गर्भासे की भित्ति मांसल और इस्पंजी होती है यह भूण के विकास के लिए आवस्ट होती है यदि निसेचन नहीं होता है तो इस भित्ती की आवस्टता भी नहीं होती है इसकी इस भित्ती का निर्मार ही इसलिए होता है कि निसेचित अंड इस पे आएगा इसी के लिए इस भित्ती की आवस्टता होती है और वह निसेचित अंड जब गर्भासे पर आएगा यह पर भूण का निर्माड होगा और भूण के विकास के लिए ही इस भिक्ति की आवसकता होती है जब अंड निसेचित ही नहीं हुआ गर्भासे पर अर्थात गर्भासे तक निसेचित अंड पहुंचा ही नहीं तो भूण का निर्माड कैसे होगा और जब भूण का निर्माड ह नहीं हुआ तो इस भिक्ति की आवस्चक्ता क्यों है तो जब इस भिक्ति की आवस्चक्ता नहीं है तो यह धीरे-धीरे तूट कर योनी मार्ग से रक्त और म्यूकस के रूप में बाहर निकल जाती है जब इस भिक्ति की आवस्चक्ता ही नहीं है तो यह धीरे-धीरे तूट जाती है और जब यह तूटती है तो इस से रक्त और म्यूकस निकलता है और यह रक्त और म्यूकस निकलता है और यह रक्त और म्यूकस योनी मार्ग से बाहर निकल जाता है यह चक्र यह प्रक्रिया लगभग एक महीने का समय लेती है अर्थात आप कह सकते हैं इस भेति के नि माण में एक महीने का समय लगता है और जब निसेचित अंड यहां पर गर भासे पर नहीं पहुंचता है तो इसकी आवसकता भी नहीं होती है और जब इसकी आवसकता नहीं होती तो यह तूट जाती है और तूटने से रक्त और म्यूकस बनते हैं और इस रक्त और म्यूकस को योनी के मार्ग से बाहर कर दिया जाता है यह चक्र एक महीने में एक महीने का समय लेता है तथा इसे रितु स्राव या रजो धर्म कहते हैं इसी प्रक्रिया को इसी प्रक्रिया को रजो धर्म या रितु स्राव या मासिक स्राव कहा जाता है 40-50 वर्ष की उम्र के बाद अंडासय से अंड का उत्पन होना बंद हो जाता है फल्सरूप रजोधर्म बंद हो जाता है या मासिक स्राव बंद हो जाता है जिसे रजो निवरत्ती कहते हैं जब मासिक स्राव 40-50 वर्ष की अवस्था में बंद हो जाता है तो इसे रजो निवरत्ती कहते हैं जनन प्रक्रिया किस प्रकार से होती है लेंगिक जनन के दारान पूर्सों में जो युगमक बनते हैं वे नर युगमक होते हैं और इस्त्री में जो युगमक का अंतरण होता है उसे मादा युगमक कहते हैं नर युगमकों से मेल होने से मादा के अंडाण निशेचित हो जात तता रूप यो ले लेता है। नर और माधा युगमकों का संजुगमन हो जाता है। उसके नौ महीने के बाद सिसु पूर रूप से विक्सित हो जाता है और तथा इस्तरी प्रिसवकाल में होती है अर्थात इसके पस्चात नौ महीने के पस्चात सिसु का जन्म होता है नर्वा मादा दोनों में 46-46 गुनसूतर होते हैं अर्थात तेश जोड़ी गुनसूतर होते हैं जब जनन कोसिकाओं में जनन कोसिकाओं कि नहें कहते हैं आप ने अभी विस्तारपूरवक देखा था उन जनन कोसिकाओं में जब युगमक का निर्माण होता है तब कोसिकाओ में जब आपस में सयुगमन होता है तो इनमें अर्ध सूत्री विभाजन होता है इस विभाजन में गुन सूत्र आधे रह जाते हैं अर्था तेज तेज हो जाते हैं तेज नर के और तेज मादा के नर और मादा में 46 गुन सूत्र पाए जाते हैं 46 गुन सुत्र पाए जाते हैं अर्था 23 जोड़ी गुन सुत्र पाए जाते हैं लेकिन जब अर्ध सुत्री भी भाजन होता है तो अर्ध सुत्री भाजन में इन गुन सुत्रों की संख्या आज ही रह जाती है अर्था 23 नर के और 23 मादा के अर्ध सुत्री भी भाजन केवल जन सुत्री विभाजन होता है मनुस्य के सरीर में कोशिका का विभाजन दो तरह से होता है मनुस्य के सरीर में कोशिका का विभाजन दो तरह से होता है पहला होता है संसुत्री विभाजन कोशिका के केंद्रक का विभाजन वा कोशिका के केंद्र के विभाजन को संसूत्री विभाजन कहते हैं कोशिका के केंद्रक का जब विभाजन होता है उसे हम संसूत्री विभाजन कहते हैं और कोशिका में गुण सूत्रों की संख्या घटकर आधी रह जाती है जब अर्ध सूत्री विभाजन होता है तो कोशिका के गुण सूत्रों की संख्या घटकर आधी रह जाती ही यह केवल जनन कोशिकाओं में होता है आप कह सकते हैं कि सरीर की सभी कोशिकाओं में समसूत्री का विभाजन होता है लेकिन जनन को सिकाओं में अज्ज सुत्री विभाजन होता है इस प्रकार मानो जनन की प्रक्रिया संपन होती है इस प्रकार जैसा कि अभी आपने विस्तार पूर्वक समझा इसी प्रक्रिया के माध्धम से मानो में निशेचन होने के बाद संतान का जन्म होता है तथा नए मानो अस्तित्तों में आता है इस प्रकार मानो जनन की प्रक्रिया संपन होती है वा निसेचन के बाद संतान का जन्म होता है तथा नए मानो की उत्पत्ति होती है जनन स्वास्थ क्या होता है जनन स्वास्थ का अर्थ है जनन से संबंधित आयां जैसे सारेरिक, मांसिक, सामाजिक वब्यवारिक रूप से स्वस्थ होना, जनन स्वास्थ का अर्थ होता है, सारेरिक रूप से आप स्वस्थ रहें, मांसिक रूप से स्वस्थ रहें, और सामाजिक वब्यवारिक रूप से भी आप स्वस्थ रहें, यह जनन स्वास्थ होता ह रोगों का लेंगिक संचरण जनन के अंतरगत कई प्रकार के रोगों का संचरण भी हो जाता है यदि नर और मादा के बीच संबंध इस्थाफित होता है उसके माध्यम से कई प्रकार के रोगों का संचरण भी हो जाता है अनेक रोगों का लेंगिक संचरण भी होता है जैसे क कि जीवान जनित, गोनेरिया, सिफिलिस, बिसान जनित, मस्सा और एड्स हैं, अर्थात आप कह सकते हैं कि मस्सा जो होते हैं और जो एड्स होता है, यह बिसान जनित रोग होता है, इनको रोखने के उपाए भी हैं, जैसे इन रोगों को रोखने के उपाए के रूप में कंड प्रोल किया जा सकता है गर्भ रोधन क्या होता है गर्भ धारन को रोकना या अंचाहे गर्भ को रोकना गर्भ रोधन कहलाता है गर्भ रोधन के प्रकार यांतरिक अवरोध गर्भ धारन को कितने प्रकार से रोंका जाता है या रोक सकते हैं इसको देखेंगे तो यांतरिक पहला होता है यांत्रिक अवरोध, सुक्राड को अंड कोसिका तक नहीं पहुंचने दिया जाता। गर्भधारन नहीं होगा। तो इसका उपाया है कि सिस्न को ढख दिया जाए। या फिर योनी में सरवाईकल कैप रख दिया जाए। जिससे कि नर के द्वारा स्रावित, बेल या स्पर्म, अंड कोसिका तक या अंडासे तक नहीं पहुंचेंगे। जिससे उनके बीच निश रासाइनिक प्रक्रिया के माध्यम से भी इस एरों का जा सकता है। माधा में अंडे को ना बनने देना। इस प्रक्रिया के माध्यम से जैसे एक माह में माधा में एक अंडे का स्रामण होता है। उसको ही ना बनने देना। इसके लिए दवाई ली जाती है जो की हार्मोन के संतुलन को परिवर्थित कर देती है हार्मोन के माध्यम से अन्नाड़मों का स्रामण होता है या हार्मोन उन्हीं प्रेरित करते हैं उस प्रक्रिया को ही अवरुध कर देना इनके माध्यम इनके अन्न प्रभाव भी है लूप या कापर्टी यह एक प्रकार की रासानिक प्रक्रिया होती है जो कि गर्भासे में इस्थापित किया जाता है या अंतरिक अवरोध के अंतरगत भी आप इसे देख सकते हैं लूप या कापरटी का प्रयोग करके गर्भधारन से या अंचाहे गर्भधारन से बचा जा सकता है इसका के माध्यम से भी या आफ्रेशन के माध्यम से भी गर्वधारण को रोंका जा सकता है यह किस प्रकार से होता है पहला होता है नसबंदी पूर्शों में सुक्रवाहिकाओं को रोंक कर जिस मार्ग से सुक्राण आगे बढ़ते हैं उस मार्ग को अरुध कर देना अगला होता है ट्यूबेक्टों में महिलाओं में अंडवाहनी को अरुध कर दिया जाता है और अंड की इस्थानांत्रन को रोंक दिया जाता है जिससे निशेचन नहीं होता आगे आता है भूण हत्या भूण हत्या क्या होती है तो भूण को गर्भासे में ही मार देना भूण हत्या कहलाता है गर्भासे में ही भूण को नश्ट कर देना या विसेश लिंग की चाह में एक विसेश लिंग को खतम कर देना भूण हत्या कहलाता है एक स्वस्थ समाज के लिए और संतुलित लिंग अनुपात के लिए भूण हत्या को रोकना अती आवस्यक है जैसे कि आप इस समय का लिंग अनपात देख रहे होंगे तो नर्की अपेच्छा मादा कम है यह भूर्ण हत्या का ही परिडाम है यह तभी संभव है जब लोगों में जागरूपता फैलाई जा सके वार भूर्ण हत्या यह भूर्ण लिंग निर्धारन जैसी घटनाओं को रोका जा सके तभी भूर्ण हत्या में लगाम लग सकता है थैंक्यू चित्रकोटे कड़मी के साथ जुड़े रहिए चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए और सेयर करिए लेकिन उसके पहले आज का सवाल आज का सवाल यह है मानों में गुण सूत्रों की संख्या क्या होती है इसका जवाब आपको कमेंट बाक्स में देना है मानों में गुण सूत्रों की संख्या कितनी होती है जुड़े रहिए चित्रकोटे कड़मी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए सेयर करिए धन्यवाद